नमस्कार बहुत स्वागत है आपका सनिवार के दिन काले मिर्च के विसेश प्रियोग किये जाते हैं तो आज हम आपको बहुत सारे प्रियोग बताएंगे लेकिन अगर विडियो आपको पसंद आएगा तब लाइक कर सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स में हर हर महादेव लिखिएगा ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारे वेबसाइट पर भी आ सकते हैं वेबसाइट का लिंक आपको डिस्किप्शन में मिल जाएगा आपके परिशनलिटी से आपके खुसाली से जनन रखने वालों को टॉपिक नहीं चाहिए बस वो जलते ही रहते हैं कभी कभी तो इतने ज़्यादा वो परिसान करते हैं कि आप हार जाते हैं अब ऐसे में क्या करें कि सब कुछ बहतर हो जाए क्या करें कि सब कुछ ठीक हो जाए आज हम काली मिर्च की बात करेंगे देखिए काली मिर्च अगर हम ज्योतिस की माने तो इससे बहुत सारे प्रियोग किये जाते हैं तोटके किये जाते हैं बहुत सिंपल सी चीज है आपके वातावरन का प्रवेस होता है भागी को बदल कर रख देता है ये काली मिर्च मानेता है अगर आपके उपर सणीदेव की साहरे साती ढहिया परिसान जादा करे आपको तब सणीवार के दिन काले कपड़े में थोड़ा सा काले मिर्च और थोड़े से सिक्के अगर काले धागे के सहरे बांध कर किसी को दान कर दें या पीपल के नीचे रख दें या किसी मंदिर के सिड़ी पे रख दें तो सनीदेब के प्रकोप से मुक्ती मिलती है तो ये तो सिंपल सा परियोग है इसको आप कर सकते हैं रोजी रोजगार की समस्या भी दूर होगी और जीवन के बहुत सारी परिशानियों से बाहर निकल आएंगे कई बार क्या होता है आप दिन बदिन उलस्ते चले जाते हैं किसी ने किसी चीज में कभी बीमारियां परिशान कर रही कभी धनकी समस्या है कभी पारिवारिक टेंसन है बहुत तरह की जीवन में टेंसन होते हैं एक कुछ आप ऐसे ऐसे टेंसन होते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते अब ऐसे में आप माल लेते हैं आपके बास बहुत साई टेंसन आप परिसान है क्या करेंगे बहुत सिंपल काम करना है सनीवार के साथ काली मिर्च के पांच दाने ले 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 अब उनको आप अपने सर से साथ वार वार ले अपने घर में ही यह काम कर ले अब इसको किसी चीज में रखकर कागस बेगरे में आप किसी भी ऐसे अस्थान पर खड़े हो जाए अगर चौरहा है आपके आसपास तो वहां चले जाए य एक एक करके चार काली मिर्च चारो दिसाओं में फेकने जो पांचवा बच गया है उसको उपर आसमान की तरफ फेके और वापस आ जाए पीछे मुड़कर मत देखिएगा आकस्मिक धनलाप के योग बनेंगे जीवन के बहुत सारे परिसानियों से आप बाहर निकल आएगे आज हम सत्रू मुक्ती के लिए एक छोटा सा परियोग आपको बताएंगे बहुत सिंपल है देखिए काली मिर्च आपको लेने है साथ याद रखिए साथ काली मिर्च अगर सत्रू जादा परिसान करे अपने हों पराए हों कोई भी हों सत्रू सत्रू है एक है है हजार है तो 11 भी ले सकते हैं कोई दिकत नहीं है अब इसको आप किसी भारी बस्तू से दबा कर उसको हलका सा कूच दें पॉडर वाला जो मार्केटिव मिलता है उसको मत लीजेगा उसमें बहुत कुछ मासाला मिक्स रहता है तो उसको नहीं लेकर आप साबुत काली मिर्श लेकर ही कि किसी भारी बस्तू से दबा कर उसको हलका साथ दरदरा कर ले या पीच ले अब इसको गाई के कच्छे दूद में मिला कर किसी भी सनी वार या सोंबार के दिन जाकर सिब्लिंग पर अर्पित कर दें भगवान से प्राथना करें कि सत्रूं से मुक्ति दिलाईए यकीन सत्रू सान्त हो जाएंगे तीन सनी वार या तीन सोंबार लगातार कीजिएगा बहुत सिंपल है याद रखिए गाय का कच्छा दूद लेना है और काली मिर्च तो यह परियुक जबाब कीजेगा तो लगातार नमस्ष वाय का जब करते रहियेगा और बाठचित मत कीजिए आफ मंदिर जाएक कर तक मैं जाकर कर सकतے आइए घर में जाबए कर सकते हैं अगर 혹시 आफ मंदिर में करें तो जदा अच्छा क्योंकि उहां पर की चाहिए कभी भी और स्विकार नहीं होती है को तिक अब कई बार चुक् involves सिंपल है alors कि अपके पास गाय का दूद्ध नहीं मिल रहा है लेते हैं नहीं है आपको घर में प्रियोग करना है आप जल्दी में हैं सुबह सुबह बहुत जगा दूद्ध भी नहीं देदें दूद्ध वाला लेट से देते हैं तब अगर आपको लगे कि नकात्मक उढ़ जाएं पैसानिया बढ़ गई है तब एक सिंपल सा परियोग करें बहुत सिंपल है आपके उल्जनों को दूर करेगा सत्रों को सांत रखेगा आपके जीवन में अगर कहीं कोई रास्ता नहीं मिल रहा है आप दिसा बटक गया है या पिर आप लगता है लक्षहीन हो गया है चाहकर भ भुजपत्र हो तो और अच्छा अगर आपके पास भुजपत्र मिल जाता है तो उससे चाह कुछ हो इनी सकता अब इस भुजपत्र पर या नहीं है तो सफेद कागज ले ले जिसमें मैथ बनाया जाता है जिसमें लाइन डे नहीं होती खीची भी वही वाला लीजेगा मिर्च के साथ दाने रख दे अब इस कागज को जैसे मर्जी मैं या सी आग में डाले जलती परियोग आपके सत्रूं को आपके जीव light का ज़िए पहले से दूर कर देगा वं दो मैं खत्म आपके बारे में कुछ डलत सोच भी नहीं पाएगा एकदम से सांथ, बहुत सिंपल है लेकिन प्रयोग अद्भूत है तो सत्रूँ से मुक्ति पाने के लिए ये प्रयोग अद्भूत है और इसका प्रभाव बहुत ज़्यादा होता है अब हम आते हैं सिपजी के सरण में कई बार क्या होता है ऐसे लोग सत्रू होते हैं जिनको आप न छोड़ सकते हैं न पकड़ के रख सकते हैं आप फस चुके हैं अब यहाँ पर जब ज़्यादा परिसानी हो जाए तब एक सिंपल सा काम करें आपको चाहिए होगा पांच काली मिर्च के दाने और गाय का घी अब गही में थोरा सा घी पिघला ले इसमें पांच काली मिर्च के दाने लेने साबूत लेना है किसी डबे में बरतन में लेकर जाएं सिब जी के मंदिर घर में भी कर सकते हैं बाद में इसको उठा कर कई मिर्टे में दबा दीजेगा अब सिबलिंग पर इस घी में जो मिक्स किया है अपने काली मिर्च उसको अरपित कर दे और नमसिवाय का अनवरत लगातार जब करते रहें यह जो काली मिर्च है हलां कि बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं काली मिर्च नहीं अरपित करना चाहिए और आपके जीवन के मुस्किलें कम करता है जब आप काली मिर्च और घी सिबलिंग पर अरपित करेगा तो अपनी कामना कहिएगा बोल बोल कर मन में नहीं मन की बहुत सारी बाते होती है अच्छी बुरी डर भै लेकिन हर बात पूरी होने लगी तब तो हो गई इसलिए जो भी आपकी कामना है वो बोलिए इसके बाद जब आप अरपित कर ले फिर एक लोटा जल अरपित कर दीजिएगा तब काली मिर्च का एक परियोग आपके जीवन की हर मुश्किलों से आपको बाहर निकालेगा देखिए एक घर में एक नियम बना ले जब भी आप दिया बाती करते हैं साम के वक्त याद रखिए साम के वक्त तब दीपक में एक काली मिर्च का दाना डाल कर और फिर जलाए अगर धन चाहते हैं तो एक छोटा सा परियोग करें काली मिर्च के पांच दाने ले सर से साथ बार घुमा ले और फिर किसी चौराहे या सुनसान जगह पर खड़े होकर चारो दिसाओं में चार दाने एके करके फेग दे और पाच बादाना आसमान की तरफ उच्छाल का फेग दे फिर पीछे मुल कर मत देखे घर चले आए लेकिन अगर सनी के कस्टों से मुस्किनों से परेसान है यानि सनी की साड़े साती धहिया हो या कुंडली में सनी बिगड़ा हो तो काली मिर्च का ट्रोटका यानि की काले कपड़े में थोरी सी काली मिर्च और एक सिक्का बांध कर किसी को दान कर दे तो सनी देव की मुस्किनों से आप बचे रहेंगे कई बार क्या होता है नोकरी बैपार आपके अच्छी चलती ही नहीं आप कोई भी काम करने जाते हैं उसमें और सफलता मिलती है आप कोई डील फाइनल करने जा रहे हैं मन में डर है आप बच्चों का बिभा समंधी बाते करने जा रहे हैं जमीन जायदा समंधी बाते करने जा रहे हैं आप सोचते हैं कि उसमें सफलता मिले तब क्या करेंगे एक काली मिर्च का दाना सिविलिंग पर काम के लिए अपने घर से निकलते हैं तो घर से निकलने के पहले अपने घर के चौकट पर एक काली मिर्च के दाने रग दें और उसको उसके ऊपर जूते से चपल से उसको तोड़े और उसको थोड़ा सा आगे की व कर देखेंगा आप जो भी कारे के लिए निकले हैं ना उसमें सफलता मिलेगी एक खास बात हम आगे बढ़ें उसके पहले देखें कई बार क्या होता है आपके बच्चे हैं टीनेज के हैं बाहर जाते हैं इधार घूमते हैं कभी उनको अंदर से अच्छा फेलिंग नहीं आत होंगी उपरी हवा होगा तो वह निकल जाता है जो घर का सबसे अंधेरा कोना है उस कोने में साम के वक्त एक सरसों के तेल का दिया जलाएं और उसमें दो दाने काली मिर्च के डाल दें बाती के पास ही रखिएगा ताकि वह संबब हो तो वह दाने भी जल जाए आपके घर का निगटिविटी समाफ्थ हो जाएगा तो फिलाल हम आपसे भी दा लेंगे हर हर महादेव जानकर या अच्छी लिए तो लाइक कर सबस्क्राइब चरूर करें